हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Sublime Text कैसे download करते हैं, कैसे install करते हैं windows 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है Sublime Text, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं Sublime Text का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा download फॉर विंडो, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी ईएक्सी को सेव करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ईएक्सी download हो जाएगा। Download कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने ईएक्सी को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से ईएक्सी दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस ईएक्सी के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको install करेंगे। install करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके install कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके install कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आप क्लिक करके install कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा इस एप्लीकेशन को रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड पे ही क्लिक करके install करना चाहिए। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यदि आपको एक्सप्लोरर कॉन्टेक्ट मेनू चाहिए तो यहाँ से ऐड कर सकते हैं, यदि आपको नहीं चाहिए तो इसको अनटिक रहने दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको install पे क्लिक कर देना है। install पे क्लिक करते हैं इस तरह से install होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, फिनिश के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब यदि आप इस ईएक्सी को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो इसको यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। अब हम चेक करेंगे जो install किया प्रॉपर काम करता है या नहीं करता है। इसके लिए आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को आपको ओपन करके चेक कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है Sublime. Sublime टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है। अब आप यहाँ पे अपने हिसाब से इसको यूज कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.